हेलो एब्रिवन, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ फैब्रिक पेंटिंग एंड कुशन कवर डियाइवाई सो विदाउ वेस्टिंग अनी टाइम, लेट्स केट स्टार्टेड कुशन कवर पेंट करने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा ओविसली फैब्रिक जो कि मैं लोकल मार्केट से लेकर आए हूँ, ये मुझे 60 रुपीज पर मीटर पड़ा है मिजर्मिंट के लिए मैं एक पुराना कुशन कवर यूज़ कर दी हूँ, अज़ टेम्पलेट अभी हम सिक उपर का हिसा कट कर रहे हैं, जिसे हमें पेंट करना है अब जो भी पेंट करना चाहते हैं, उसे सबसे पहले ड्रॉ कर ले सो हमारे डिजाइन ड्रॉ हो चुका है, मैं इस पर एक कैक्टस पेंट करने वाली हूँ आप ऐसा ओडन प्रेम यूज़ कर सकते हैं, कपड़े को स्टिफ रखने के लिए मैं यहाँ पर कार्टबोर्ड और पेपर यूज़ कर रही हूँ बैक में, सो दैट कि यह पीछे मेरे डेस्क को ना लगे पेंट उसके पाद मैं यह स्पंज के हिल्प से पेंट को डैप करके एक बैक्राउंड बनाऊंगी मैं यहाँ बनाऊंगी झाल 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 हमारा कुशन पेंट हो चुका है अब हम इसे स्टिच कर लेंगे कुशन का बैक साइड बनाने के लिए हमें अपने करिंट कुशन के साइज से पांच से छे इंच बड़ा कपरा चाहिए सो देट हम उसे ओवरलाब कर सके हमें अपने कर देट है अब इस कपड़े को हम इकोली दो पीसेज में कट कर लेंगे सो देट की हम ओवरलाब कर सके जो हिस्सा हम ओवरलाब करने वाले हैं उसको हम स्टिच कर लेंगे पहले कर दो हम स्टिच कर दो हम इसको देट हैं आपक्त। कर दो कर दो अब हम सारे पीसेज को अटाच करके स्टिच कर लेंगे यहाँ पर पहले मैंने कच्ची सिलाई की है क्योंकि मुझे बहुत अच्छे से सिलाई नहीं आती अगर आप पॉफेक्ट हो तो आप डारिक भी सिल सकते हैं करके से कते हमाने कर दो कर दो आप लेंगे कर दो पॉफे नहीं कर दो तो आप कर दो लेंगे कर दो कर दो कर दो कर दो तो सो हमारा कुशन अब सिलके रेडी हो चुका है सो अब हम इसकी कच्ची सिलाई निकाल लेंगे सो चलिए अब देखते हैं फाइनल लाउटपुट अब देखते हैं अब देखते हैं अब देखते हैं अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो लेक्ट मी नो इन अ कमेंट सेक्शन बिलो और दोंगे तो लाइक शेर और सब्सक्राइब मैं चैनल थांक्स फर वाचिंग